फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बच्चों का फेवरेट गार्लिक ब्रेड की रेसिपी। और ये मैं आपको विदाउट यीस्ट बताऊंगी कि हम कैसे बना सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छा बनता है और बहुत ही टेस्टी होता है और बच्चों का तो बहुत फेवरेट होता है, बच्चों क्या बड़ों का भी फेवरेट होता है, सभी बहुत पसंद करते हैं। और अभी लॉकडाउन है तो हम बाहर जा नहीं सकते हैं, तो आप घर में ही अपने बच्चों को गार्लिक ब्रेड बना के खिला सकते हैं। तो ये कैसे बनेगा चलिए बताती हूँ मैं।
Hi friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूं। और जो वीडियो के नीचे लाइक का बटन होता है उसको ज़रूर क्लिक किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आज की रेसिपी मैं स्टार्ट करती हूँ।
गार्लिक ब्रेड बनाने के लिए यहाँ पे हमें लेना है कर्ड। कर्ड हम थ्री स्पून लेंगे और स्पून आप कोई भी यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है ये बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर यहाँ पे मैंने लिया है और वन और हाफ लिया है मैंने। इसको हमें मिला लेना है पहले, यहाँ अच्छे से हमें मिलाना है जब तक ये स्मूथ नहीं हो जाए एकदम से। और अगर आपके पास हैंड बीटर है तो उससे भी आप कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये स्मूथ हो गया है, स्पून से भी आप कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ मैदा ऑल पर्पस फ्लोर, और इससे मैंने वन कप लिया है। और यहाँ पे हमने ऐड किया है शुगर और हाफ स्पून शुगर ऐड किया है और हाफ स्पून साल्ट ऐड किया है। तो इनको भी हमें अच्छे से मिला लेना है। अच्छे से मिलाने के बाद हमें इसके अंदर वन स्पून ऑयल ऐड करना है। बहुत अधिक ऑयल की ज़रूरत नहीं है इसमें। तो यहाँ पे वन स्पून मैंने ऐड किया है, इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसे मिल्क की हेल्प से डो रेडी करेंगे। तो यहाँ पे आप वाटर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मिल्क से करेंगे तो ज़्यादा अच्छा बनेगा। तो पूरा जो डो है मैंने मिल्क से किया है तो बहुत अच्छा बना था, बहुत सॉफ्ट बना था। तो आप इस तरह से इसको हाथ की हेल्प से डो बना के रख लेंगे। डो जो है रोटी से थोड़ा सॉफ्ट रहेगा। उसके बाद इसको हमें एक हैंकी को गीला करके और उसको हमको एक से डेढ़ घंटे के लिए या दो घंटे तक आप कवर करके रख दें। उसके बाद तब तक इसका हम बना लेते हैं बटर। तो ये हमने लिया है गार्लिक। गार्लिक को हमें इस तरह से कर लेना है। आप ग्रेट भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इस तरह से कूट के लेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। और यहाँ पे मैंने बटर लिया है। बटर को मैंने पहले से निकाल दिया था तो वो हो गया है, पिघल चुका है। तो इसके अंदर हमने चिली फ्लेक्स ऐड किया है। चिली फ्लेक्स के बाद यहाँ पे ऑरिगेनो ऐड किया है और यहाँ पे आप चॉपेड धनिया भी ऐड कर सकते हैं।
इसके बाद हमने यहाँ पे जो बेकिंग ट्रे है वो मैंने यहाँ पे ग्रीस करके रख लिया है। उसके बाद ये डो हमने दो घंटे हो गए हैं और इस अमूल चीज़ का मैंने यूज़ किया है और इसको हम ग्रेट करके भी रख लेंगे एक साइड में। तो यहाँ पे हमारे हमने ग्रेट कर लिया है, आप देख सकते हैं। और अब हम इसका हाफ कर लेंगे। इसमें इतने मैदे में हमारे दो गार्लिक ब्रेड बनेंगे। तो जो हमने बटर को और गार्लिक को हर्ब्स डाल के रेडी किया था, पहले उसको हम यहाँ पे लगा लेंगे। अच्छे से हमें लगाना है पूरे रोटी में जो भी हम, ये हमने बनाया है। अब हमें इसको जो है हाफ साइड में हमें चीज़ को डालना है। यहाँ पे आप, अगर आपको वेजिटेबल पसंद है तो आप यहाँ पे कैप्सिकम और कॉर्न डाल सकते हैं, मैंने नहीं यूज किया है। और यहाँ पे ऑर्गेनो डालने के बाद इसको हम पलट लेंगे। उसके बाद साइड से हमें अच्छे से दबाना है ताकि हमारे जो चीज़ है वो बाहर नहीं आए मेल्ट होने के बाद। तो इस को हम बनाएंगे माइक्रोवेव में। तो यहाँ पे हमने यहाँ कट कर दिया है। इस तरह से हमें हल्का सा कट देना है ताकि हम कटने के समय अच्छे से कट जाए, और बहुत अधिक नहीं करना है नीचे तक, नहीं तो फिर चीज़ बाहर आएगा। तो आप इसको कढ़ाई में भी बना सकते हैं और वो भी मैं इसी में बता दूंगी आपको, और बहुत इजी है। और मैं माइक्रोवेव में इसको बनाऊंगी। तो यहाँ पे मेरे दोनों रेडी हो गए हैं, आप देख सकते हैं। तो इसको बेकिंग ट्रे में मैंने रख दिया है। मैंने पहले से माइक्रोवेव हीट कर लिया, आ, कर लिया था प्री हीट। तो अभी आप देख सकते हैं। और 180 पर मैंने इसको 30 मिनट बेक किया है। तो आप देख सकते हैं दोनों साइड से कितना अच्छा सॉफ्ट बना है और देख सकते हैं आप। अब इसको हम कट कर लेंगे। कट करके भी मैं आपको दिखाती हूँ। और इसको जो है आप अगर कढ़ाई में बनाते हैं तो आपको कढ़ाई लेना है, उसके अंदर साल्ट ऐड करना है और उसके बाद आपको एक स्टैंड रखना है, उसके ऊपर आप अपनी बेकिंग को ट्रे को रख सकते हैं, ऊपर से कवर कर दीजिए, थर्टी मिनट्स में हो जाएगा। तो आप कढ़ाई में भी बना सकते हैं, माइक्रोवेव में भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा गार्लिक ब्रेड बनाने का तरीका कैसा लगा? अगर पसंद आता है तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को प्रेस कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताया करिए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही है और, और हम आपको कौन सी रेसिपी देखनी है, तो मैं वो रेसिपी आपके लिए ज़रूर लाऊंगी। तो चलिए फिर आप मिलती हूँ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट रेसिपी में। और इसी तरह अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल को प्रेस बिल्कुल कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले। Thanks for watching, bye bye, take care.